तो hey guys and welcome back to our channel बिना को लंबा इंट्रो और लाइक करो सब्सक्राइब करो वाली ना टंकी को साइड में रखते हुए मैं आज आप से बात करने वाला हूँ Minecraft के कुछ ऐसे facts के बारे में जिसे अगर आप लोग सुनोगे तो आपका reaction कुछ इस तरीके का होने वाला है तो वीडियो का end तक जरूर देखना अगर आप लोगों को इस वीडियो में कोई mistake दिखे तो उसे comment box में जरूर बता देना मैं उसे अपने अगली वीडियो में improve जरूर करूँगा तो without wasting any more time let's get started तो guys क्या आपको पता है कि Minecraft का जो पहला version था आप वो सिर्फ 6 दुनों के अंदर ही बनके तयार हो गया था तो guys क्या आपको पता है कि Minecraft का मैप है वो दुनिया का सबसे बड़ा मैप है क्यों क्योंकि वो एक infinite map है मतलब आप उसमें कितना भी चलो मैप उसका कभी खतम नहीं होने वाला उसका कोई end point और starting point है ही नहीं तो इसके आपको पता है कि जो ghast की sound होती है जो की nether world का mob होता है जिसका नाम होता है ghast उसकी sound होती है वो कुछ होने जैसी आती है वो उसकी sound नहीं होती है वो developers के दुवारा ले गई थी एक सूती हुई cat से यानि कि बिल्ली से आपको पता है कि Minecraft का जो crafting table होती है जिससे लोग अलग-अलग tools या फिर तो items बनाते हैं उसे कहते हैं workbench मतलब उसे workbench भी कहा जाता था इसके आपको पता है कि Minecraft का जो एक block होता है उस एक block का dimension होता है 1 meter into 1 meter into 1 meter इसके आपको पता है कि Minecraft में जितनी भी mops हैं वो किसी ना किसी चीज से डरते जरूर है जैसे कि creeper cat से डरता है skeleton dog से डरता है और zombie sunlight से डरते है इसके आपको पता है कि Microsoft ने Minecraft को 2.5 billion dollars में खरीदा था इसके आपको पता है कि around 126 million of people's हर महीने game को खेलते है इसके आपको पता है कि Minecraft की तब से लेकर अब तक total 200 copies बिक चुकी है इसके आपको पता है कि Minecraft एक अच्छा source है education का क्यूं कि हम लोगों को इसमें कुछ चीजे पता चलती है ऐसे कुछ keywords पता चलते हैं जो कि शायद हमें normal life में पता ना लगाता है या फिर पता लग भी जाए तो हमको याद करना उनको थोड़ा मुश्किल हो जैसे कि pickaxe हो गया हो पिछ होती है यानि कि मतलब मैं तुमें क्या बता हूं उसको पिछ होती है न वो थोड़ी low होती है इसके आपको बता है कि Minecraft का सबसे ज़दा rarest यानि कि सबसे कीमती चीज क्या है तो मैं आपको बता दूँ कि dragon एंडर ड्रेगन का एग यानि कि अंडा सबसे rarest चीज है Minecraft की ऐसा क्यों क्योंकि एंडर ड्रेगन का जो एग है वो सिर्फ तभी मिलता है जब आप एंडर रेगन को मारोगे और यह सिर्फ आपके पूरे वर्ल्ड में सिर्फ एक होता है और एक बार मतलब एंडर ड्रेगन को मारने के बाद ही यह आपको मिल सकता है अर्फ के आपको पता है कि Emerald और होती है वो Emerald से भी ज़ादा rare होती Emerald तो आप लोग किसी भी विरेजर से ट्रेड करके ले सकते हो लेकिन एमरेट और आप लोग इतनी आसानी से नहीं ले सकते रहस के आपको पता है कि माइनक्राफ्ट का एक दिन हमारी रियल लाइफ के 20 मिट के बराबर होता है अघर आप लोग अपने मौब्स यानि कि दो टौंब्स उसक्रीपर एक बड़ार इन सब को नहीं चांते हो तो फिर अप लोग अपने तो फिर तो आप लोग अपने पीस्फुल ज में सुईच कर सकते हो मोड में स्विच कर सकते हो यह एक ऐसा मोड बनाया गया है डवलोपर के दवारा कि जब आप लोग नहीं चाहते हो तो फिर तो आप अपनी जो डिफिकल्टी होती है उसे आपको नॉर्मल से पीसफुल में सेट कर सकते हो जिसे कि आपकी गेम में मॉब्स नहीं आएंगे अगर तो आपको पसंद आई हो वीडियो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और मैं मिल तो आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई क्यों क्योंकि आप पढ़ाई करने भी तो जाना है